हेलो एवरीवन, मैं shreyas badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम Ancient History Of India से लेक्चर नंबर 26 पे डिस्कशन करने वाले हैं, जिसमें हम the Mahajanpadas को स्टडी करेंगे। सो, यहाँ जो महाजनपद हम पढ़ने वाले हैं वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। हमने प्रीवियस लेक्चर में बुद्धिज्म और जैनिज्म को कंप्लीट किया है, सो जिन्होंने वो वीडियोस नहीं देखे उसे देख ले ताकि आपके कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मिस ना हो जाए। The greatest limitations in life are the ones we place on ourselves. If you have any doubt, you can ask me on Instagram. This is my Instagram ID. This is my Facebook page. This is my Telegram channel and this is my YouTube channel. मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। सो, देखिए, महाजनपद क्या होता है और क्या नहीं, इसके इसका आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ मैं सभी आपके कंसेप्ट और सभी चीज़ें क्लियर कराने वाला हूँ। सो, आइए हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं महाजनपद के बैकग्राउंड से। बैकग्राउंड में हम सबसे पहले ये देखते हैं कि अंगुत्तर निकाय, अंगुत्तर निकाय करके एक बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर है, एक बुद्धिस्ट बुक है अंगुत्तर निकाय, उसमें लिखा हुआ है, उसी में हमें, उसी से हमें पता चलता है कि 16 ग्रेट kingdoms हुआ करते थे एक टाइम पे इस देश में, इस टेरिटरी में। अगर हम देखते हैं तो 16 ग्रेट kingdoms, अभी ये नहीं कह सकते कि सिर्फ इसी देश में, क्योंकि कुछ कुछ जब इंडिया के पार्टीशन हुए तो इधर उधर बाकी देशों में भी चले गए, बट उस टाइम पे जो पूरा भारत हो, होगा हमारा, उसमें ये रहा करते थे 16 ग्रेट kingdoms. इसको ही महाजनपद भी कहा जाता है। और ये कब की बात है, तो ये early beginning of sixth century BC की बात है, यानी आप कह सकते हो कि अराउंड 600 BC, 600 BC के अराउंड की ये बात है। और ये बुद्धिज़्म और जैनिज़्म आने के पहले की ही बात है, ऐसा ही आप समझ के चलिए। सो मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ पे इमरजेंस जो हुआ था इनका, वो वैदिक एज में ही हुआ था, ये तो हमें पता चलता है। तो जब वेद चलते थे उसी वक्त इनका इमरजेंस हुआ था जो महाजनपद थे। डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि छोटे जो बड़े बड़े kingdoms होते हैं उनको महाजनपद कहते हैं। पहले जनपद बने थे छोटे छोटे, ये भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, बट इतना याद रखिएगा कि वैदिक एज के वक्त ये सब डेवलप हुए थे। उसके बाद ये डेवलप कैसे हुए, तो ये डेवलपमेंट जो इसका शुरू हुआ वो इसीलिए शुरू हुआ क्योंकि ईस्टर्न उत्तर प्रदेश जो है, जिसको बिहार कहा जा, जो कि आज का बिहार है, वो ईस्ट उत्तर प्रदेश के ईस्ट साइड था। ये सिक्स्थ से लेके तो फोर्थ सेंचुरी बीसी में ऐसा हुआ कि यहाँ एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा फ्लोरिश कर गया, एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा बढ़ गया। क्यों, क्या रीज़न थे इतना एग्रीकल्चर फ्लोरिश कर गया, तो उसके पीछे के रीज़न थे कि वहाँ पे फर्टाइल लैंड बहुत ज़्यादा अवेलेबल थी, यानी ज़मीन जो थी वो बहुत फर्टाइल थी, जिसके कारण वहाँ प्रोडक्शन बहुत अच्छा होता है। आप जानते हैं कि वहाँ पे गंगेटिक प्लेन्स आते हैं, तो उसका बहुत अच्छा ही रहेगा। सो बहुत अच्छा एक लैंड था, उस पर AGRICULTURE बहुत अच्छे से आता था। उसके अलावा आयरन का प्रोडक्शन वहाँ पे होता था। आयरन का प्रोडक्शन जितना अच्छा होगा उतना ज़्यादा आपके टूल्स एंड इम्प्लीमेंट्स जो भी है वो, या फिर आपके शस्त्र हो गए, वेपन्स हो गए, ये सब बहुत मजबूत बनेंगे, क्योंकि आयरन जिसके पास ज़्यादा है वो तो अपने टूल्स, इंप्लीमेंट्स और वेपन्स को बहुत ज़्यादा मजबूत बनाएगा। तो जितने स्ट्रांग होते जाएंगे वो चीज़ें, उतना ज़्यादा आप पावरफुल होते जाओगे। तो ये भी एक रीज़न बनता है। सो वहाँ पे आयरन और बहुत सारे हैं ये रीजन में अगर देखा गया तो यूपी वाला रीजन है, अगर मैं आपको बता दूँ तो ये वो रीजन है जहाँ पे ये डेवलप होते हैं सबसे ज़्यादा। सो ये सब चीज़ें यहाँ पे बनती है इंडिया में। देखिए 600 BC का ये इंडिया है। सो ये सब हम देखने वाले हैं। तो उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि इसी कारणवश जो टेरिटरीज थी जनपद की वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज होने लगी, बढ़ने लगी। एक चीज़ आपको ये भी बता दूं, जितना आपके पास आयरन है उतना आप फॉरेस्ट को जल्दी जल्दी क्लियर करके आगे सेटलमेंट्स अपने ला सकते हो, एरिया एक्सटेंड हो सकता है बहुत ईजीली, AGRICULTURE भी बहुत अच्छे से चलेगा ऊपर से। सो एक्सपांशन होते गया। ये जनपद थे छोटे छोटे, जो जनपद थे ये छोटे छोटे किंगडम थे, ये बहुत सारे कुछ कुछ जनपद एक हो गए और वो पूरा एरिया एक होके महाजनपद कहलाने लग गया। तो ये सब जनपद एक हो गए और वो उसके चलते 16 ऐसे रीजन्स बने जिसको महाजनपद कहा जाता है। तो ये इसका एक बैकग्राउंड है। अब हम देखते हैं इसका इमरजेंस, यानी ये किस तरह से आए। हमने यहाँ पे बैकग्राउंड देख लिया, उसका थोड़ा सा बेसिक आइडिया ले लिया। अब हम देखेंगे इमरजेंस, यानी किस तरह से ये महाजनपद आते हैं। तो सबसे पहले जनपद हुआ करते थे जिसको मेजर किंगडम कहा जाता है वैदिक इंडिया का। जो वैदिक इंडिया के किंगडम्स थे उनको जनपद कहा जाता था। आर्यंस जो है, आर्यंस जो है ये सबसे पावरफुल ट्राइब थी उस टाइम वैदिक पीरियड में इंडिया की। ये सब तो हम स्टडी कर ही चुके हैं। और इनको जन कहा कहते थे, जनाज। सो आर्यंस जो होंगे वो जनाज होंगे। जन यानी लोग और पद यानी फुट। सो ये दो मीनिंग है अगर देखा गया तो जन और पद का। सो फुट और ये सब अगर मीनिंग होता है तो ये आपको ये बता दूं कि ये जो जनपद थे इसमें बहुत सारे लोग इकट्ठा होके एक पूरा जनपद कहलाता था वो एरिया। अगर हम देखते हैं तो जिसमें मर्चेंट्स आते थे, कुछ कॉमन मैन आते थे, उसके साथ साथ कुछ मर्चेंट्स आते थे, कुछ आर्टिशियंस आते थे, क्राफ्ट्समैन आते थे, जितने भी लोग हैं वो सब इसमें आते थे और ये एक जनपद बनता था। अगर हम देखेंगे तो सिक्सटीन सेंचुरी BC तक का टाइम तक अगर ट्वेंटी टू डिफरेंट जनपद हुआ करते थे, यानी सिक्स सेंचुरी के स्टार्टिंग में अगर हम देखते हैं तो महाजनपद बन गए, ये सब एरियाज एक होके बड़ा बड़ा एक किंगडम बनने लगा। बट सिक्सटी सिक्स्थ सेंचुरी होने के पहले तक अगर देखेंगे तो बाईस डिफरेंट जनपद डेवलप हो चुके थे। उसके साथ साथ आपको ये भी बता दूं जो सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट था यहाँ पे बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकली और सोशली ये बहुत ज़्यादा डेवलप कर जा रहे थे। उसके पीछे का रीज़न था सबसे ज़्यादा वहाँ पे आयरन टूल्स का इस्तेमाल करना। मैंने आपको कहा था आयरन टूल्स का ये AGRICULTURE में इस्तेमाल करते थे। अगर AGRICULTURE में आप आयरन का इस्तेमाल करोगे तो आपकी जो खेती है या फिर आपका जो भी AGRICULTURE है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिवली और फास्ट होगा। सो ये है। उसके साथ साथ मिलिट्री में भी यूज़ होता था अगर हम देखते हैं तो आयरन टूल्स का, है ना, मिलिट्री तो आपके जो वेपन्स है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे। उसके साथ साथ रिलीजियस डेवलपमेंट और पॉलिटिकल डेवलपमेंट भी बहुत ज़्यादा हुआ यहाँ पे।
और इसी के कारण ये जो जनपद थे, अब कैसा होता है कि समझ जाइए चार जनपद है, ये चारों जनपद में यहाँ तक एक्सटेंड एक्सटेंड होते होते ये सब कनेक्ट कर गए और कनेक्ट होने के बाद ये पूरा एक बड़ा महाजनपद ही बन गया। सो इनके वेपन्स अच्छे थे, तो एक एक के एक एक को आप कॉन्कर कर सकते हो और ये पूरा एरिया आपका हो जाएगा। और ये अगर बड़ा एरिया होता है तो जनपद को ही महाजनपद कहा जाएगा, है ना, महा यानी बड़ा। सो ये छोटे छोटे किंगडम से बहुत बड़े बड़े जनपद यहाँ पे बनते हुए दिखे और सबसे मेन रीज़न पता चलता है वो है use of iron tools. So ये हो गया। उसके बाद आपको ये भी बता दूं कि इसी पीरियड में, ये जब पीरियड चल रहा था तो इसी पीरियड में जो पॉलिटिकल सेंटर था वो शिफ्ट हो गया था। वो पहले हुआ करता था वेस्ट में, इंडो गंगेटिक जो प्लेन्स है उसके वेस्ट में हुआ करता था, अब वो ईस्टर्न साइड में आ गया उसके। आप देख पा रहे हो यहाँ पे ईस्टर्न साइड में यहाँ पे बढ़ते हुए दिखता है आपको। सो ये सब यहाँ बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट था, इसीलिए एक्सटेंड होते होते आगे आगे बढ़ते गई है। उसके बाद मैं आपको ये भी बता दूं कि this was due to better fertility of land, है ना। जैसे जैसे इंसान को पता चला कि इधर इधर हम जैसे जैसे जा रहे हैं उतनी लैंड की फर्टिलिटी और अच्छी होती जा रही है, क्योंकि यहाँ पे नदी जो है गंगा, ये बहुत ज़्यादा फर्टिल फर्टिलिटी देती है लैंड को। तो इसी के साथ साथ यहाँ पे बहुत ज़्यादा फर्टिलिटी है, ये इंसान को पता चलते जा रहा था और इंसान शिफ्ट करते जा रहा था। और वहाँ पे रेनफॉल भी बहुत ज़्यादा था और रिवर्स भी बहुत सारी थी, जिसके कारण लैंड फर्टाइल तो होगी ही। और अगर देखेंगे तो आयरन प्रोडक्शन भी यही इसके आसपास होता था, तो लोग इधर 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 शिफ्ट होने लगे, बड़े बड़े जो kingdoms थे वो। सो ये कुछ रीज़न बनते हैं जिसके कारण इंसान जो था या फिर जो kingdoms थे ये आगे आगे एक्सटेंड होते गए और ये बड़े बड़े महाजनपद में इमर्ज कर गए। सो ऐसा इमरजेंस होता है यहाँ पे महाजनपद का। सो महाजनपद के बारे में आपको पता चल चुका है कैसे इमरजेंस हुआ और क्या नहीं। अब मैं आपको बता दूं सबसे पहले कि टोटल अगर महाजनपद की हम बात करें तो टोटल 16 महाजनपद है। सो अभी हम स्टडी करने वाले हैं वो है महाजनपद के नाम। सो महाजनपद जो है वो 16 इन नंबर है, 16 महाजनपद है। इसको अच्छे से स्टडी कीजिएगा। आप इवन अपने घर पे जो ब्लैंक मैप है उसमें आप ये जो बनाया हुआ है ये खुद से मार्क कीजिएगा। यहाँ रेडीमेड रख के कोई मतलब नहीं है, जब तक आप खुद से नहीं करोगे, खुद से अगर आप जब तक मैप पे मार्किंग नहीं करोगे तब तक आपके माइंड में वो फिट नहीं होगा वो चीज़ें। सो इसको मार्क करेंगे आज ही आप घर पे। तो मैं आपको बता देता हूँ कि 16 महाजनपद कौन कौन से। हम यहाँ पे जब महाजनपद हम स्टडी करते हैं तो हमें क्या-क्या चीज़ें याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो आपको बता देता हूँ, वो सब मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ आपको। तो यहाँ पे हम महाजनपद के बारे में जो जो चीज़ें चीज़ें पढ़ेंगे या जो भी इन्फॉर्मेशन लेंगे हम उसमें सबसे पहले देखेंगे महाजनपद का नाम, हम देखेंगे उसका capital, हम उसके बाद देखेंगे उसकी मॉडर्न लोकेशन यानी आज के प्रेजेंट डे लोकेशन क्या है उसकी, और हम उसका significance देखेंगे, उसका इंपॉर्टेंस देखेंगे, उसका महत्व देखेंगे। सो ये चार चीज़ें आपको यहाँ पे याद रखनी है रिलेटेड टू महाजनपद। सो आइए स्टार्ट करते हैं पहले महाजनपद से। तो जो पहला हमारा महाजनपद हम यहाँ स्टडी करने वाले हैं वो है अंग। यहाँ पे आपको अंग दिख रहा है, ये अच्छे से लोकेशन देख लीजिएगा। अंग के बारे में इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। अंग जो है इसका जो capital है, महाजनपद का नाम अंग है, capital है चंपा।
अंग एक किंगडम होगा, ठीक है। तो महाजनपद यानी बड़े बड़े किंगडम, तो अंग एक किंगडम हो गया, उसका CAPITAL चंपा है। उसकी अगर मॉडर्न LOCATION अगर आप मार्क करोगे अपने मैप पे तो मुंगल, मुंगेर और भागलपुर है। मुंगेर और भागलपुर का जो रीजन है वो पहले अंग हुआ करता था। उसके साथ साथ इसका significance क्या है, इसका महत्व क्या है। सो महत्व ये है कि अंग महाजनपद जो है इसका रेफरेंस इवन महाभारत और अथर्ववेद में भी दिया हुआ है। महाभारत में आपको अंग ये नाम मिलेगा, उसके साथ साथ जो अथर्ववेद है उसमें भी अंग मिलेगा। अगर हम देखेंगे आगे तो ड्यूरिंग रूल ऑफ बिंबिसार, तो बिंबिसार जो रूलर थे, आगे हम पढ़ने वाले बिंबिसार को, सो यहाँ जो बिंबिसार रूलर थे वो वो एक Magadha के रूलर हुआ करते थे। तो Magadha ने उस वक्त बिंबिसार के रूल के वक्त अपने आप में ये जो अंग है, एक किंगडम महाजनपद, जैसा महाजनपद अंग है वैसा Magadha भी एक महाजनपद है, तो अंग को अपने आप में समा लिया था, अंग, अंग को कैप्चर कर लिया था, कॉन्कर कर लिया था। ये दूसरा महत्व है। तीसरा ये है कि it is situated in present day Bihar and West Bengal. ये तीसरा उसका महत्व है जो आपको याद रखना है। तो ये तीन चीजें आपको यहाँ पे याद रखनी है अबाउट अंग महाजनपद। सो पहला महाजनपद बनता है आपका अंग और उसकी LOCATION बनती है ये। उसके बाद नेक्स्ट जो हमें पढ़ना है वो है Magadha. तो Magadha की LOCATION देख लेते हैं हम सबसे पहले। अगर हम Magadha की LOCATION पे थोड़ा सा गौर करते हैं तो आप यहाँ पे देख रहे हैं Magadha, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छे से इसको याद रखेगा Magadha की LOCATION, ये है Magadha. ओके, अब तक हम अंग और Magadha, क्योंकि Magadha सबसे इंपॉर्टेंट है, अकेला महाजनपद जो आखिरी में बचेगा वो Magadha ही बचेगा, ये भी आपको पता चल जाएगा आगे। सो Magadha जो है ये महाजनपद का नाम है, उसका जो CAPITAL है वो है गिरिव्रज या फिर राजगृह कहा जाता है। मॉडर्न डे अगर देखा गया इसका LOCATION तो गया और जो पटना है, ये दो जो शहर है ये Magadha का पार्ट बनते हैं उस वक्त के Magadha का। अगर हम इसका significance देखते हैं तो सबसे पहले Magadha finds mention in Atharvaveda है ना, तो Magadha का नाम अथर्ववेद में दिया गया है। उसके साथ साथ उसमें ये भी लिखा है कि Magadha जो है ये सेमी ब्राह्मणिकल हैबिटेशन यहाँ हुआ करता था, यानी सिर्फ ब्राह्मण का ही नहीं, तो पूरा ब्राह्मणिज्म यहाँ पे नहीं था, तो थोड़ा बहुत था, यानी थोड़ा आधा अधूरा। सो इस तरह से ब्राह्मणिकल हैबिटेशन है, तो पूरे ब्राह्मण्स रहते थे ऐसा नहीं है, है ना, सेमी ब्राह्मणिकल हैबिटेशन है, यानी लोगों का रहन सहन जो था वो पूरा ब्राह्मणिकल नहीं था। ये Magadha की बहुत बड़ी खासियत है। अगला ये है कि ये आता है बिहार, जो कि अंग के एकदम पास है, और इसको डिवाइड किया है जो रिवर ने, वो रिवर है चंपा। अगर यहाँ पे आप देखोगे तो ये अंग और ये जो Magadha है इसको डिवाइड करने वाली रिवर बनती है चंपा। सो ये दो महाजनपद है आसपास वाले। उसके साथ साथ जो Magadha था वो धीरे धीरे सेंटर बन गया जैनिज्म का, और पहला जो बुद्धिस्ट काउंसिल है वो राजगृह में हुआ था, जो कि Magadha का ही CAPITAL हुआ करता था। ये एक और आपको याद रखना है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंस रखती है Magadha. सो Magadha को अच्छे से याद रखिएगा। और मैं आपको बता चुका हूँ बुद्धिस्ट काउंसिल के बारे में, तो है ना, तो जैनिज्म का सबसे बड़ा सेंटर बाद में Magadha ही बना और बुद्धिस्ट काउंसिल भी पहला Magadha के राजगृह में ही हुआ। सो ये Magadha का बहुत बड़ा एक इंपॉर्टेंस है। तो दूसरा महाजनपद हमने यहाँ पे देख लिया जिसका नाम था Magadha. अब हम अगला महाजनपद है काशी। सो यहाँ पे आप देखते हैं काशी की लोकेशन हम सबसे पहले यहाँ देख लेते हैं। तो काशी जो आपको दिख रहा है वो आपको यहाँ पे दिख रहा है, Magadha के ऊपर, अंग के इस साइड और Magadha के ऊपर ये दिखता है काशी। सो काशी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट महाजनपद है। तो देख लेते हैं काशी के बारे में। काशी जो है उसका CAPITAL वाराणसी हुआ करता था। मॉडर्न लोकेशन अगर देखा गया काशी की तो वाराणसी ही है। आज जो वाराणसी की आपको लोकेशन दिखती है मैप में, उसी जगह काशी हुआ करता था। significance ये है कि it was located in Varanasi. दूसरा ये है कि this city got its name from where river Varuna और अस्सी। ये दो जो रिवर है, ये दोनों रिवर है काशी में, इसीलिए इसको फिर कहा जाता है वारा और नसी। सो वाराणसी ऐसा नाम आया है वरुण रिवर और अस्सी रिवर से। सो ये सब जो है ये ऐसा कहाँ लिखा है, ऐसा मत्स्य पुराण में लिखा हुआ है। तो मत्स्य पुराण ये हमारा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन बनता है अबाउट वाराणसी, कैसा आता है नाम। सो ये हो गया हमारा थर्ड महाजनपद जो कि बनता है काशी। उसके बाद जो फोर्थ हम देखने वाले हैं महाजनपद, उसका नाम है Vatsa. सो Vatsa के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। Vatsa का सबसे पहले हम लोकेशन देख लेते हैं। Vatsa का जो लोकेशन है वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये है Vatsa, है ना। तो ये तीन और ये चौथा जो है ये बनता है Vatsa. अगर Vatsa के बारे में हम पढ़ते हैं तो सबसे पहले आप जान लेंगे तो Vatsa महाजनपद का नाम है और उसका CAPITAL है कौशाम्बी। कौशाम्बी ये Vatsa का CAPITAL बनता है। उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि अभी जो मॉडर्न डे इलाहाबाद का रीजन है ना, मॉडर्न लोकेशन जो इलाहाबाद का रीजन है वो ये इसका रीजन बनता है जो Vatsa है उसका। Okay, so modern day Allahabad या फिर मिर्ज़ापुर वाला रीजन ये आता है। उसके बाद significance यानी मैप में अगर आप देखोगे तो इस तरफ आता है इलाहाबाद ये सब, है ना, तो मिर्ज़ापुर। अगर हम देखते हैं इसका significance तो Vatsa जो है उसको वामशा भी कहा जाता है। उसके साथ साथ महाजनपद जो है वो उसमें मोनार्चिकल फॉर्म ऑफ गवर्नेंस था। मोनार्चिकल यानी जो किंग है वही वहाँ रूल करेगा, उसके बाद उसका बेटा या उसके जो वंश का इंसान है उसके जनरेशन टू जनरेशन वो किंगडम उसी को मिलता जाएगा। ऐसा एक मोनार्चिकल फॉर्म है। तो मैं आपको ये भी अच्छा मुझे याद आ गया कि मैं आपको ये आखिरी में बताने वाला हूँ कि कौन कौन से महाजनपद जो है वो मोनार्चिकल थे और कौन कौन से रिपब्लिक थे। तो कभी कभी क्वेश्चन आ सकता है कि which among the following Mahajanapadas are monarchic monarchical, या फिर ऐसा कहीं लिखा जा सकता है कि कौन से थे ऐसे जो रिपब्लिक हुआ करते थे। तो सो मोनार्चिकल ये था महाजनपद। उसके साथ साथ जो कौशाम्बी है वो इसका CAPITAL है। उसके बाद सेंट्रल सिटी है और इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, यहाँ से इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा चलती है। अगर आप इसके लोकेशन देखोगे तो बिल्कुल सेंटर में दिखती है, सभी इससे घिरा हुआ है। सो यहाँ से इकोनॉमिक चीज़ें, यहाँ से इधर भी जाना है तो ये आएगा, ये आएगा, इस तरह से इसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा बना हुआ था ट्रेड करने करते वक्त भी। सो इस तरह से इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के लिए। और अगर मैं आपको ये बता दूँ कि देर वर प्रॉस्परस ट्रेड है ना, तो यहाँ पे प्रॉस्पर, यहाँ पे ट्रेड बहुत अच्छा चलता था, व्यापार बहुत ज़्यादा चलता था और बिजनेस भी बहुत अच्छा था सिक्स्थ Century B.C में अगर देखोगे तो। और फिर जैसे जैसे जो गौतम बुद्ध थे उनका राइज होने लगा, जैसे गौतम बुद्ध आने लगे तो ये जो है यहाँ का एक रूलर था उदयन। तो उदयन जो रूलर हुआ करते थे उन्होंने बुद्धिज्म एक इस राज्य का, इस स्टेट का रिलीजन ही बना दिया था बुद्धिज्म को। सो उन्होंने बुद्धिज्म को फॉलो किया था और इसको बुद्धिज्म जो रिलीजन था उसको स्टेट रिलीजन बना दिया था Vatsa का। उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि Vatsa जो है it was located around present day Allahabad, है ना, तो इलाहाबाद के आसपास ये आपको दिखता है, तो ये भी एक महत्व है। सो ये सब चीज़ें बनती है Vatsa की, ये महत्व वाली चीज़ें जो आपको याद रखनी है। ऐसा हमारा जो है ये चौथा महाजनपद यहाँ पे कवर होता है जिसका नाम है Vatsa. उसके बाद जो हम नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं वो है Kosala या फिर Kosala. अब हम देखते हैं Kosala का जो Location है वो कहाँ पे है। तो आप यहाँ पे मैप में देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको Kosala दिख रहा है। सो अब हम फिफ्थ महाजनपद जो पढ़ने वाले हैं उसका नाम है Kosala. सो देखिए Kosala महाजनपद का नाम है, जैसे कि हम जो जो चीज़ें पढ़ रहे हैं वो, इसका CAPITAL है श्रावस्ती। तो श्रवस, श्रावस्ती जो है ये CAPITAL हुआ करता था Kosala का। उसके साथ साथ मॉडर्न लोकेशन अगर देखेंगे तो ईस्टर्न यूपी में आता है इसका मॉडर्न लोकेशन, है ना। तो ईस्टर्न यूपी, यूपी का ईस्ट पार्ट है ये, यहाँ पे आता है। अगली अगर हम यहाँ चीज़ देखते हैं तो significance ये हम कह सकते हैं कि it was located in modern Awadh region of Uttar Pradesh, है ना। तो ये चीज़ है आपको जो याद रखनी है, significance है इस, याद रखना है कि आपको कि आ, ये अवध रीजन में आता है उत्तर प्रदेश के ना, तो अवध रीजन आता है ईस्टर्न यूपी में। सो ये हो गया Kosala के बारे में। अगला जो हम देखने वाले हैं ये है शौरसेना। तो शौरसेना या फिर शूरसेना भी कहा जाता है, ये कहाँ पे आता है इसका लोकेशन देख लेंगे अगर आप शूरसेना का। सो आपको दिख रहा है शूरसेना यहाँ पे, ओके, तो शूरसेना ये है। सो शूरसेना का जो CAPITAL है वो आता है मथुरा, मथुरा में, है ना। तो मथुरा जो कि श्री कृष्ण की जगह मानी जाती है मथुरा। उसके साथ साथ मॉडर्न लोकेशन अगर देखोगे तो वेस्टर्न यूपी में है, जैसे कि आप मैप में देख चुके हो ये वेस्टर्न पार्ट है यूपी का, यहाँ पे आता है ये मॉडर्न लोकेशन में। उसके बाद अगर हम इसका महत्व देखते हैं, significance देखते हैं, तो ये है कि this place was a centre of Krishna worship. यहाँ कृष्णा की बहुत ज़्यादा पूजा होती है, ये एक इसका महत्व कह सकते हैं। जब मेगास्थनीज थे इंडिया में उस टाइम पे उन्होंने ये ऑब्जर्व किया था कि कृष्णा की बहुत ज़्यादा पूजा होती है यहाँ पे। उसके साथ साथ मेगास्थनीज कौन थे हम आगे पढ़ने वाले मौर्यन टाइम पे, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। There was a dominant followership of Buddha here, है ना, और बुद्धिज्म बहुत ज़्यादा फॉलो किया जाता है। बुद्ध, गौतम बुद्ध जो है उन्हें भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा माना जाता था, ये भी यहाँ पे पता चलता है हमें शूरसेना के बारे में। तो ये इसका CAPITAL हुआ करता था मथुरा। सो जो अगला हम महाजनपद स्टडी करने वाले हैं वो है पांचाल। सो हम पांचाल जो है ये नाम ऑलरेडी महाभारत में सुन चुके हैं, जो पांचाली थी, यानी अगर हम देखते हैं तो पांचाल के ही थे, उनकी बेटी हुआ करती थी जो कि द्रौपदी थी, जो पांडव्स जो थे उनकी वाइफ थी। सो पांचाल का नाम आपने महाभारत में भी सुना हुआ है, ऐसा ये एक महाजनपद है। इसकी लोकेशन अगर हम देखते हैं मैप में तो आपको यहाँ पे पांचाल दिखाई दे रहा है। पांचाल के बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। पांचाल का जो CAPITAL है वो अहिछत्र और काम्पिल्य, ऐसे दो CAPITAL हुआ करते थे। तो यहाँ पे मैं आपको ये भी बता दूं कि मॉडर्न लोकेशन है इसकी वेस्टर्न यूपी में, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में। significance ये बनता है कि उसका जो CAPITAL है वो नॉर्थ पांचाल का था अहिछत्र, है ना। तो अहिछत्र जो था वो नॉर्थ का और काम्पिल्य जो है ये साउथ का CAPITAL हुआ करता था।
इसका जो नेचर ऑफ गवर्नेंस था वो मोनार्ची था, है ना। तो मोनार्ची से ये शिफ्ट हो गया था रिपब्लिक में, ये बहुत ही एक पॉजिटिव बात थी। रिपब्लिक यानी अब लोगों में से रूलर चुना जाने लग, लग गया था धीरे धीरे। सो ये बहुत ही एक खास बात थी पांचाल की। तो पांचाल जो, जो कि दो CAPITAL रखता था, यहाँ पे नॉर्थ में अगर देखेंगे तो अहिछत्र और साउथ में अगर हम देखते हैं तो काम्पिल्य। इस तरह से हमारा यहाँ पे सातवां महाजनपद यहाँ पे हमने स्टडी किया जिसका नाम है पांचाल। पांचाल के बाद हम जो अगला महाजनपद स्टडी करने वाले हैं वो है कुरु। तो कुरु का नाम भी आपने महाभारत में पढ़ा ही है। कुरु जो है वो एक तरह से देखेंगे तो पांडव और कौरव यही के थे कुरु रीजन के। सो महाजनपद अगला कुरु बनता है, इसका CAPITAL है इंद्रप्रस्थ, ये भी आपने सुना होगा, इंद्रप्रस्थ इसका CAPITAL हुआ करता था। इसकी अगर हम अभी प्रेजेंट LOCATION देखते हैं तो वो आता है मेरठ और साउथ ईस्टर्न हरियाणा में, है ना। मेरठ और साउथ ईस्टर्न हरियाणा इसका मॉडर्न LOCATION है। SIGNIFICANCE ये है कि the area around Kurukshetra was apparently the site for Kuru Mahajanapada, है ना। तो कुरुक्षेत्र के आजू बाजू का जो एरिया है यही है, आज जो आप कुरुक्षेत्र देखते हैं इसके आजू बाजू का एरिया कुरु महाजनपद बनाता है। और ये जो था ये रिपब्लिक फॉर्म ऑफ गवर्नेंस की तरफ ये भी बढ़ गया था। तो ये पहले हुआ करता था एक तरह से हम देखते हैं तो मोनार्चिकल, और धीरे धीरे ये भी रिपब्लिक बन गया, यानी अब रूलर जो होगा वो लोगों में से ही चुना जाता था। तो इस तरह से लोगों द्वारा ही चुना जाता था। सो ये बहुत अच्छी एक यहाँ पे कहा जाता है, यानी देखिए मेन बात यह है कि इंसान तो वो है, कोई ना कोई तो एक इसका होगा ही, बट लोग जो है वो डिसाइड करेंगे। अब लोग डायरेक्टली नहीं, अब कुछ मंत्री वंत्री होते हैं वो सब डिसाइड करेंगे कि अगला रूलर कौन बनेगा। अगर पाँच नाम है, आठ नाम है, तो उनमें से इस तरह से उसे रिपब्लिक फॉर्म ऑफ गवर्नेंस मिल गया था कुरु को। तो कुरु जो है ये एक और इंपॉर्टेंट बनता है। कुरु की LOCATION हम देख लेते हैं। जो कुरु हमने महाजनपद पढ़ा वो यहाँ पे आता है। देखिए यहाँ पांचाल है, यहाँ कुरु है। सो ये अपना बनता है आठवां महाजनपद जिसका नाम है कुरु। अब अगला जो महाजनपद स्टडी करने वाले हैं उसका नाम है मत्स्य। सो मत्स्य यहाँ हम स्टडी करेंगे। मत्स्य का CAPITAL जो है ये विराटनगर है। उसके साथ साथ इसका अगर मॉडर्न LOCATION देखा तो वो जयपुर आता है। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं उसका LOCATION, तो जयपुर के पास आएगा ये मत्स्य, ये मत्स्य रीजन है, और विराटनगर है ना, तो विराटनगर इसका CAPITAL था। उसके बाद मैं आपको ये भी बता दूं कि SIGNIFICANCE क्या है, तो ये वेस्ट ऑफ पांचाल में आता है और साउथ ऑफ कुरु में आता है। तो एक तरह से देखेंगे तो दोनों के लिए बहुत ज़्यादा महत्व रखता था। यहाँ पे आप देखते हो, देखिए पांचाल हो गया या फिर कुरु हो गया, या यहाँ इस साइड आता है मत्स्य। उसके बाद मैं आपको ये भी बता दूं, दूसरा महत्व ये है कि इसका CAPITAL विराटनगर है, और तीसरा अगर देखा तो प्रेजेंट डे जयपुर में। ये दोनों चीज़ें तो मैं ऊपर आपको बता ही चुका, ये थोड़ा सा रिपीट हो गया है, ओके कोई बात नहीं। सो मत्स्य ये हमारा अगला महाजनपद बनता है। तो अब तक हमने नौ महाजनपद स्टडी कर लिए, अब एक दो तीन चार पाँच छः बचे हुए।
छः, सात बचे हुए। ओके, तो सात अभी बचे हुए। तो अब देखते हैं अगला हमारा महाजनपद कौन सा है। सो, अगला जो महाजनपद हमें पता चलता है वो हमें स्टडी करना है, वो है छेदी। तो छेदी जो है इसका CAPITAL हुआ करता था सोथीवती। सोथीवती है, इसको कभी-कभी शक्तिमती भी कहा जाता है। इसका मॉडर्न लोकेशन आता है बुंदेलखंड वाले रीजन में। तो देख लेते हैं मैप में वो कहाँ दिख रहा है हमें। सो मैप में हमें छेदी दिखा है, यहाँ पे छेतिया लिखा हुआ है, तो ये है छेदी। और उसके साथ साथ इसका significance ये है कि it was cited in Rigveda है, तो ऋग्वेदा में छेदी का नाम हमें आते हुए दिखता है। ये बहुत ज़्यादा महत्व यहाँ पे रखता है छेदी भी। सो, अगला जो हम महाजनपद यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं वो है Avanti. सो, Avanti के बारे में हम थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। Avanti जो है इसका CAPITAL उज्जैनी या फिर माहिष्मती है। माहिष्मती आपने नाम सुना होगा बाहुबली मूवी में माहिष्मती, तो ये अलग माहिष्मती। सो, उज्जैनी और माहिष्मती जो है ये हुआ करता है Avanti का CAPITAL. इसका मॉडर्न लोकेशन अगर हम देखते हैं तो मालवा या और मध्य प्रदेश में आता है ये पूरा। सो, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसीलिए है कि इसका जो है राइज ऑफ बुद्धिज़्म के जो हो रहा था उससे ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनने लगा था Avanti, क्योंकि Avanti में भी बुद्धिज़्म बहुत ज़्यादा बढ़ा था। तो आइए बुद्धिज़्म, ये Avanti का लोकेशन देख लेते हैं सबसे पहले क्या है। तो Avanti का ये लोकेशन आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है, जो कि मालवा रीजन आता है मध्य प्रदेश का। उसके बाद जो अगला महाजनपद हम स्टडी करेंगे वो बनता है गांधार। गांधार का नाम किसने नहीं सुना? गांधार नरेश जो थे, शकुनी मामा, महाभारत के सबसे अलग कैरेक्टर जो दिखते हमें वो गांधार, तो वो गांधार के हुआ करते थे। तो ये महाजनपद अगला बनता है गांधार, अगला किंगडम बनता है गांधार। तो CAPITAL इसका हुआ करता था तक्षशिला में। उसके साथ साथ इसकी मॉडर्न लोकेशन जो है वो रावलपिंडी है। रावलपिंडी ये पाकिस्तान में आता है। अब इसका इंपॉर्टेंस क्या है, तो सबसे पहले अगर हम देखते हैं तो तक्षशिला इसका CAPITAL है। तक्षशिला तो पता है आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है तक्षशिला। तो उसके साथ साथ जो है ये इसका जो जिक्र है ये अथर्ववेद में भी किया गया है गांधार का, इसलिए और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ऐसा भी माना जाता है कि यहाँ के जो लोग हुआ करते थे गांधार के, ये बहुत हाईली ट्रेंड हुआ करते थे आर्ट ऑफ वॉर में, ये युद्ध करने में सबसे आगे हुआ करते थे, एक तरह से हाईली ट्रेंड हुआ करते थे। और अगर हम देखते हैं तो इंटरनेशनल कमर्शियल एक्टिविटीज़ भी यहाँ चलती थी, क्योंकि अगर आप इसकी लोकेशन देखते हैं गांधार की तो आपको दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ से इंटरनेशनल यानी बाहर के देशों से भी यहाँ पे व्यापार हुआ करता था। तो अगला हमारा जो बनता है महाजनपद वो बनता है गांधार। उसके बाद हम अगला महाजनपद देख लेते हैं कौन सा है, तो अगला है कंबोज। कंबोज जो है इसका CAPITAL है राजपुर। राजपुर के साथ साथ इसका मॉडर्न लोकेशन अगर देखा गया तो राजौरी और हाजरा जो है, है वो हाजरा जो है ये पाकिस्तान में, और राजौरी की अगर बात करें तो वो जम्मू एंड कश्मीर में आता है, जे एंड के में आता है। सो यहाँ पे हमें ये पता चलता है कि ये भी उसी तरफ है कंबोज। तो कंबोज की एक बार हम लोकेशन देख लेते हैं ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। यहाँ पे आपको कंबोज दिख रहा है, ये कंबोज है।
है ना। तो कंबोज तो थोड़ा बहुत फैला हुआ है, तो थोड़ा सा जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान में ये आता है। सो इस तरह से ये कंबोज बनता है। कंबोज का महत्व क्या है देख लेते हैं। कंबोज का महत्व सबसे पहले ये बनता है, it is situated in present day Kashmir and Hindukush. Hindukush यानी अगर आप देखोगे तो इवन यहाँ तक फैला हुआ है कि ये हिंदुकुश जो है ये अफगानिस्तान में, तो वहाँ तक ये फैला हुआ है, ये हमें पता चलता है। बहुत बड़ा एक रीजन है। फिर भी उसके साथ साथ कुछ कुछ लिटरेरी सोर्सेस ये भी कहते हैं कि ये रिपब्लिक हुआ करता होगा। सो ये रिपब्लिक था ऐसा भी पता चलता है कंबोज, है ना। तो कुछ सोर्सेस है उससे हमें पता चलता है। अब हम उस टाइम पे जाके तो हमने नहीं देखा, सोर्सेस से हमें पता चलता है। सो अगला हमारा महाजनपद बनता है कंबोज। अब हमारे एक दो तीन महाजनपद बचे हुए, अब तक हमने तेरह महाजनपद स्टडी कर लिए। सो अगला जो महाजनपद हम अभी स्टडी करने वाले हैं वो है अश्मक या अशक, उसको कहा जाता है, महाजनपद का नाम है। उसका CAPITAL पोटाना, कहीं कहीं पैठन भी लिखा हुआ है, तो पोटान हो गया या फिर पैठन हो गया, कहीं कहीं पटली भी लिखा है, पाटली। सो ये है, ये बैंक ऑफ गोदावरी में आता है, गोदावरी रिवर के किनारे आता है। और इसका significance यही है कि ये गोदावरी के किनारे आता है, तो थोड़ा सा अलग सा दिख रहा है, गोदावरी तक पहुंचा हुआ महाजनपद। तो यहाँ लोकेशन में अगर आप देखें तो ये अशक देखिए एकदम अलग से आपको दिखता है, और ये आता है बैंक ऑफ गोदावरी में। सो ये होता है, है ना, गोदावरी नदी के किनारे ये बनता है हमारा अगला और फोर्टीन्थ महाजनपद। अब हम देखते हैं कि अगला हमें कौन सा महाजनपद पढ़ना है। सो अगला जो हम महाजनपद पढ़ने वाले हैं उसका नाम है वाजी। सो वाजी जो है ये हम पढ़ेंगे। वाजी का जो CAPITAL है ये है वैशाली। मॉडर्न लोकेशन इसके देखा गया तो बिहार में आती है। अगर हम यहाँ पे देखते हैं वाजी, तो वाजी को हम लोकेट करते हैं तो यहाँ वृज्जी लिखा है, कहीं कहीं वृज्जी भी लिखते हैं, वाजी भी लिखते हैं। सो ये है मॉडर्न डे बिहार वाले लोकेशन पे। सो एक और हमें पता चलता है महाजनपद, और इसका महत्व जान लेते क्या है। इसका महत्व ये है कि ऐसा माना जाता है कि यहाँ जो रेसेस रिसाइड करते थे, यहाँ जो वंश के लोग रहते थे इस महाजनपद में, वो लिच्छवी है ना, वेदहंस या फिर ज्ञांत्रिक या फिर वाजिज, ये लोग थे जो यहाँ पे रहा करते थे। तो ये लोगों की जो एग्जैक्ट लोकेशन ये वाजी थी, लिच्छवी हो गए या फिर ज्ञांत्रिक हो गए या फिर वाजिज हो गए या फिर वेदांस हो गए। सो ये सब यहाँ के थे वाजी के। तो ये आपको अच्छे से याद रखना, एग्जाम में कभी क्वेश्चन आया तो वाजी, वाजी की लोकेशन आप देख चुके हैं। अगला जो महाजनपद हम स्टडी करने वाले हैं और आखिरी महाजनपद आज का जो स्टडी करेंगे, सोलह ही है टोटल, वो सोलहवां बंदा है माल मल्ल। तो मल्ला जो है ये इसका CAPITAL आता है कुशीनारा या पावा। इसके बारे में आप जानते हैं, तो आप इसका क्या महत्व है पावा का आप लिखेंगे या कुशीनारा का आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे। ऑलरेडी मैं आपको बुद्धिज्म में बता चुका हूँ या फिर जैनिज्म में बता चुका हूँ, कहाँ पे बताया ये भी लिखेंगे और आप ये भी लिखेंगे क्या महत्व है पावा का। उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि मॉडर्न लोकेशन जो है इसकी ये देवरिया और उत्तर प्रदेश में आता है। तो आप देख लेते हैं मल्ल कहाँ पे आता है। तो मल्ल जो है ये आता है यहाँ पे, यहाँ आप देखेंगे। ओके, सो ये बनती है मल्ल की लोकेशन। और अगर हम आगे इसका महत्व देखते हैं तो महत्व ये है कि बुद्धिज़्म और जैनिज़्म दोनों में या फिर महाभारत में, ये तीनों जगह पे जो मल्ला है इसके बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है, इसका रेफरेंस लिया गया है। सो ये बहुत ही एक महत्व का हमें समझता है मल्ला जो है। मल्ला जो है ये रिपब्लिक हुआ करता था, ये भी हमें इन सोर्सेज से पता चलता है। सो ये आखिरी महाजनपद आपका बनता है मल्ल। तो इस तरह से हमने यहाँ पे total 16 Mahajanpad with location, with their capital, with their significance study कर लिया है। पूरा पूरा एक तरह से पूरा ही हमारा स्टडी हो चुका है, इसके बाहर इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएंगे एग्जाम में। उसके बाद हम थोड़ा सा और कुछ चीज़ें देख लेते हैं महाजनपद से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है वो। सो, अब तक हमने देखे इतने 16 महाजनपद, तो देखिए अब हम देख लेते हैं कि इनमें से कौन-कौन से रिपब्लिक और कौन-कौन से मोनार्चिकल थे। इसमें भी मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि अलग-अलग जगह पे आपको अलग-अलग चीज़ें देखने मिलेगी। कहीं-कहीं पे किसी का नाम रिपब्लिक में लिखा है, कहीं-कहीं किसी का मोनार्चिकल में लिखा है। सो हम जिस पे बिलीव रखेंगे, ठीक है, हमने मैंने जो ये निकाली इन्फॉर्मेशन है काफ़ी सारे सोर्सेस में ढूंढ ढूंढ के निकाली है, रिपब्लिक कौन से, मोनार्चिकल कौन से। ऊपर से मैंने विकीपीडिया में भी ये चीज़ें चेक करके ही यहाँ पे आपको बता रहा हूँ कि रिपब्लिकन कौन कौन से है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो रिपब्लिकन में आते हैं वाजी, मल्ल और पांचाल, ये तीन जो है ये होते हैं रिपब्लिकन। उसके अलावा अगर मोनार्चिकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जहाँ हुआ करती थी वो थे काशी, Kosala, Anga, Magadha, Chedi, Vatsa, Matsya, Shurasena, Avanti, Gandhara, Kuru, Kamboj और अशक। सो ये जितने भी है ये तीन को छोड़ के ये जितने भी तेरह आपको दिख रहे हैं पूरे मोनार्चिकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट रखते थे। सो कभी कभी क्वेश्चन आ सकता है which among the following ऐसा है had monarchical form of government and all, ऐसे क्वेश्चंस आपको आ, आ सकते हैं। तो कभी या इसके लिए प्रिपेयर रहेगा, इसलिए मैंने आपको ये चीज़ें भी बता दी है। अब थोड़ी सी एक इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं कि इस वक्त जब महाजन पद का टाइम था उस वक्त पे AGRICULTURE किस तरह से चेंज हुए। AGRICULTURE में बहुत सारे चेंजेस आए थे। सो सबसे पहले चेंज तो आएगा क्योंकि आयरन का इस्तेमाल करने लग गए यहाँ पे। जैसे हल होता है या फिर जो प्लोशियर होते हैं, मैंने आपको कहा था जो प्लोशियर्स है वो पहले लकड़ी के हुआ करते थे, पिछले टाइम तक मैंने आपको बताया। अब वो आयरन के होने लगे, आयरन के होने लगे तो प्रोडक्शन बढ़ेगा ही। सो खेती में प्रोडक्शन बढ़ गया। फार्मर जो थे वो पैडी लगाना शुरू कर दिए उन्होंने। तो पैडी आपको पता है जो राइस होता है वो भी पैडी में आता है। तो पैडी जो बहुत सारा पानी डाल के वहाँ पे लगा देते हैं वो पैडी होता है। तो फार्मर्स ने यहाँ ये पैडी वाला काम भी शुरू कर दिया था। यानी यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सीड्स स्कैटर करना, इधर उधर सॉइल में डालना या फिर सैपलिंग्स लगाना, ये करने से ज़्यादा उसने ये प्रेफर किया था कि पानी पूरा डाल दो और उस पर ही आपके जो जो भी क्रॉप्स है वो लगाना शुरू कर दो। और इसके कारण क्या हुआ तो प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गया। पैडी में प्रोडक्शन अच्छा होता है और पैडी ये पैडी के कारण प्रोडक्शन तो बढ़ा ही, बट जो काम था वो भी काफ़ी बढ़ गया था। सो काम भी बहुत रहता है पैडी क्रॉप्स में। तो ये सब तो AGRICULTURE का पार्ट है। बट मैंने आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दी कि यहाँ पे इस वक्त AGRICULTURE में क्या बदलाव आए थे, जो ये था महाजनपद वाला टाइम उसमें। तो ये टाइम बदलते जा रहा था। जनपद से जब महाजनपद बनता है तो ये ये AGRICULTURE में चेंजेस आते हैं, तो बड़े बड़े kingdoms बनते हैं, आयरन का इस्तेमाल करना शुरू करता है इंसान। अब देखते हैं इनके POLITICAL STRUCTURE किस तरह के हुआ करते थे। POLITICAL STRUCTURE अगर हम देखेंगे तो फोर्ट्स तो ये लोग बनाते थे, प्रोटेक्शन करते थे बाकी किंगडम से। और जैसा अभी ये एक किंगडम है तो इसके आजू बाजू जैसे कि मैं यहाँ पे आपको मैप में दिखा देता हूँ, ये अगर एक किंगडम है सो ये किंगडम के आजू बाजू बना देंगे ये पूरा फोर्ट, फोर्टिफिकेशन किया जाएगा ताकि बाकी जो किंगडम है उससे उसको प्रोटेक्शन हमेशा मिलती रहे। तो फोर्ट्स बनाना इंसान ने शुरू कर दिया था। उसके साथ साथ अगर हम देखते हैं तो आपको ये पता चलेगा कि रेगुलर आर्मी लगाना शुरू कर दिया था। पहले आपको पता है कि आर्मी जो है वो रेगुलर नहीं होती थी, जब वॉर होता था तब आके कुछ ट्राइब के लोग होते थे और वो आपके आपको आपके जो वॉर है उसमें आपको सपोर्ट करते थे। तो ऐसा यहाँ पे ऐसा नहीं था, यहाँ पे रेगुलर आर्मीज खड़ी करते थे लोग। और ये कौन, तो नए नए जो किंग आए या नए नए जो राजाज आए उन्होंने रेगुलर आर्मीज लगाना शुरू कर दिया। यहाँ पे टैक्सेस लेना भी शुरू कर दिया लोगों से। टैक्सेस जो है usually the tax on crop was one sixth है ना, तो one sixth of the produce, जितना भी आपने प्रोडक्शन किया उसके छः हिस्सों में से एक हिस्सा दे देना टैक्स करके गवर्नमेंट को। तो ये यहाँ पे पता चलता है, है ना। सो जैसा छः के जी है तो छः के जी में से वन के जी जाएगा। सो इस तरह से ये टैक्स लिया करते थे और इसको भाग या फिर शेयर कहते थे। तो ये शेयर होता था, ये टैक्स को भाग या फिर शेयर, एक भाग या एक शेयर। उसके साथ साथ जो क्राफ्ट्समैन थे, हर्डर्स थे, हंटर्स थे, ट्रेडर्स यानी व्यापारी थे, ये सबको भी टैक्स लगाया जाता था। इन सबके अपने कामों के लिए उनके ऊपर भी टैक्स यहाँ पे अप्लाई किया जाता था। इस तरह से महाजन पद जो है ये पूरे स्ट्रांग होते जा रहे थे क्योंकि पैसा भी अच्छा खासा आ रहा था, आयरन था, सो ये सब यहाँ पे हो रहा था। अब मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन ये बता दूं सबसे इंपॉर्टेंट कि in course of time smaller and weaker kingdoms and the republics were eliminated by the strong rulers, है ना। तो रिपब्लिक जो है, जो एक तरह से लोगों का सुन सुन के काम करते हैं, तो वो ज़्यादा तो स्ट्रांग बन नहीं पाए, बट जो स्ट्रांग रूलर्स थे जो आजू बाजू के महाजन पद में हुआ करते थे, तो वहाँ के जो रूलर्स ने क्या किया कि छोटे-छोटे जो महाजन पद है उस पर अटैक कर लिया और वो सबको अपने अंडर हासिल कर लिया। अगर हम देखते हैं सो आखिरी टाइम तक सिक्स सेंचुरी तक अगर हम देखते हैं तो सिर्फ चार ही पावरफुल किंगडम बचे थे। तो ये बाकी जितने भी है ये चारों में ही समा गए थे, चार महाजनपद में। और ये चार महाजनपद के नाम आपको याद रखने हैं, सिक्स पावरफुल किंगडम्स के नाम याद रखने हैं। और उसमें से एक है Magadha. Magadha जो है उसके इंपॉर्टेंट रूलर आते हैं बिंबिसार और अजात शत्रु। दूसरा आता है Avanti, इंपॉर्टेंट रूलर आता है प्रद्योत। Kosala इंपॉर्टेंट रूलर आते हैं प्रसन्नजीत। Vatsa अगले इंपॉर्टेंट रूलर आते हैं उदयन। सो ये सबको तो हम आगे रूलर्स को स्टडी करने वाले हैं, बट ये चार ही आखिरी तक बचे थे। अब इन चार जब बचे हैं तो इन चारों में युद्ध होने लग गए। एक बार हम मैप पे देख लेते हैं Magadha, Avanti, Kosala और Vatsa को। सो देखिए Magadha तो ये है, उसके साथ साथ आपको Avanti यहाँ पे दिख रहा है, ओके, Kosala जो है वो यहाँ पे दिख रहा है, और आखिरी में जो आपको Vatsa दिख रहा है, Vatsa वो आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो आखिरी तक ये चार ही बचे, Kosala, Avanti, Vatsa और Magadha. ये बाकी पूरे जैसे Kosala कुछ अपने आप में संभालेगा, मत्स्य Vatsa जो है वो किसी kingdoms को अपने अंडर कर लेगा, Avanti किसी को कर लेगा, Magadha किसी को कर लेगा, ऐसा कर करके चार ही बचे थे। अब ये जो ये सब क्या कैसे हुआ ये तो हम आगे के लेक्चर्स में पढ़ने वाले हैं, बट अभी तो हम सिर्फ ये देख रहे हैं कि क्या हुआ।
धीरे धीरे करके सभी के ये चारों में जो वॉर चला उसमें जीता Magadha, और ये चारों के चारों, यानी अगर हम देखोगे तो ये तीनों के तीनों हिस्सा बन गए Magadha का। सो इस तरह से Magadha ने सभी को अपने अंडर ला लिया और पूरा रूल चलने लगा Magadha का। फिर Magadha से ही एक एक रूलर आने लगे। जैसे अगर आप देखोगे तो आगे एक एक रूलर जो है जो पूरे ही महाजनपदों पे राज्य करता था वो Magadha का ही हुआ करता था। सो ये सब चीज़ें भी हम पढ़ेंगे। सो Magadha इन सब में विजयी रहा, Magadha की विक्ट्री रही, Magadha ही इन सब में जीता। इसके पीछे के रीज़न क्या हो सकते हैं ये भी आपको इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, तो देख लेते हैं Magadha ही क्यों विक्टोरियस रहा। सो Magadha के पीछे के जो रीजंस है, Magadha के सक्सेस के पीछे के रीजंस ये है कि एम्बिशियस रूलर्स मिले। Magadha में जो भी रूलर्स आते थे वो कुछ ना कुछ करके बहुत ज़्यादा, अगर हम देखते हैं तो उनमें एम्बिशन था एक तरह से वॉर लड़ने का और चीज़ें हासिल करने का, कॉन्कर करने का। ऐसे अच्छे अच्छे रूलर्स मिले। जोग्राफिकल लोकेशन बहुत अच्छी मिलती है Magadha को। अगर जोग्राफिकल लोकेशन अगर हम बात करें Magadha की तो Magadha में आयरन बहुत ज़्यादा है, ऐसी उसकी जोग्राफिकल लोकेशन है। ऊपर से land land fertile and rivers वहाँ पे है, ये दूसरी चीज़ है। और जो CAPITAL है, जैसे कि हम देखते हैं तो CAPITAL तो गंगा नदी से के आसपास है पूरा, और उसको एक वाटर फोर्ट से यानी पूरा कवर किया गया था और जिसका नाम जलदुर्ग था। सो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कितना प्रोटेक्टिव रखा था Magadha ने अपना CAPITAL भी, कोई अटैक नहीं कर सकता था ईजीली। फर्टाइल लैंड बहुत ज़्यादा थी क्योंकि गंगा का ही रीजन आता है, और फर्टाइल लैंड यानी इवन विदाउट इरिगेशन किए भी वहाँ पानी की कोई कमी नहीं पड़ती थी, हमेशा लैंड फर्टाइल ही रहती थी। और वहाँ पे अगर हम देखेंगे तो टाउन्स बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे, वो गाँव के संस्कृति से एक तरह से शहरीकरण वहाँ बहुत ज़्यादा हो रहा था, टाउन्स का एक बहुत अच्छा राइज हुआ था। और पैसा जो यूज़ करते थे वो मेटल मनी का इस्तेमाल करते थे ये लोग, Magadha के लोग। और मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन की तो क्या ही बात करें Magadha की। Magadha ये पहला किंगडम था जिन्होंने एलिफेंट का इस्तेमाल किया था बहुत लार्ज स्केल में। और एलिफेंट जो है ये बहुत ह्यूज एनिमल है, अगर आप इसका इस्तेमाल करते हो युद्ध में तो इसको मारना, इसके ऊपर जो बैठा हुआ इंसान है या फिर इसको ख़त्म करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता था बाकी आर्मीज के, बाकी kingdoms के लिए। तो इसीलिए kingdoms जो बाकी थे वो इसको हरा नहीं पा रहे थे Magadha को, और Magadha जीतते जा रहा था। और यहाँ पे अनऑर्थोडॉक्स कैरेक्टर था, बहुत ज़्यादा कट्टरता नहीं थी किसी रिलीजन को लेके, सभी को यहाँ पे एक तरह से सपोर्ट किया जाता था। ये इस चीज़ों के कारण Magadha को भी लोगों का बहुत अच्छा सपोर्ट था। इस कारणवश Magadha पे कभी ऐसा कोई प्रॉब्लम आया ही नहीं Magadha में किसी रूलर को। सो ये सब चीज़ें थी बहुत अच्छा जो Magadha को बहुत स्ट्रांग बनाती है। और इस तरह से एक ही महाजनपद बचता है सबके युद्ध में, और वो होता है Magadha. सो Magadha अकेला बचा और ये पूरे खत्म हो गए एक तरह से, है ना। सो ये पूरे ही फिर Magadha में समागर, Magadha ही इतना बड़ा रीजन लेके रहने लगा महाजनपद का। तो इस तरह से हमें पता चलता है कि क्या महाजनपद हुआ करते थे एक ज़माने में। आज जैसे हम स्टेट्स कहते हैं उस तरह से वहाँ महाजनपद हुआ करते थे उस ज़माने में। और महाजनपद जो है इसका जो ये माना जाता है ईयर, ये मेनली 600 BC से 325 BC तक का माना जाता है ना। तो याद रखिएगा 600 BC से तो 325 BC तक ये चला। आपको पता है BC जो है ये उल्टा चलता है।
ओके, सो ये मोस्ट एक्सेप्टेड पीरियड माना जाता है mahajanpada का। ओके, सो इस तरह से आज का हमारा लेक्चर रहा जिसमें हमने mahajanpada को पूरा कंप्लीट कर लिया है। और आपको अगर मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक करने में कंजूसी ना करें, लाइक करते रहे, शेयर करते रहे, सब्सक्राइब जरूर करें मेरे यूट्यूब चैनल को, ताकि मैं और ज़्यादा नॉलेज आपके साथ शेयर करता रहूँ। फॉलो और लाइक कर सकते हैं और अपडेट्स के लिए मेरे फेसबुक पेजेस को shreyas badiye, shreyas badiye इंटरप्रिटेशन पे। अगर मेरे बारे में और जानकारी चाहते हैं या मुझसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी है shreyas badiye the peace lover. Shreyas badiye at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। सो इसी तरह हम मिलते रहेंगे अगले लेक्चर में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और आपका दिन शुभ हो।